Hello students, welcome to online classes of RL Academy. Students, आज की वीडियो में अपन ट्वेल्थ इंग्लिश कंपलसरी की रेनबो बुक से चैप्टर नंबर फाइव, जिसका नेम है how yoga heals, के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस एंड आंसर्स को समझने वाले हैं। हालांकि स्टूडेंट्स, इस चैप्टर को पढ़े हुए हमें काफ़ी टाइम हो गया है और इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन आंसर्स है उसकी पीडीएफ भी मैं आपको फॉरवर्ड कर चुका हूँ, लेकिन उस टाइम आपको क्वेश्चन आंसर डिटेल से समझा नहीं पाया था। आज की वीडियो में अपन उन क्वेश्चन आंसर्स को डिटेल से समझेंगे, वह क्वेश्चन आंसर जिनकी पीडीएफ मैंने आपको सेंड की थी। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगेगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, दोस्तों में शेयर करें। चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। और साथ ही आपने अगर अभी तक how yoga heals chapter का हिंदी ट्रांसलेशंस वाली वीडियोस वॉच नहीं की है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मैं वो सारे लिंक्स डाल रहा हूँ, जहाँ से आप क्या कर सकते हो, उन वीडियो को वॉच कर सकते हो। उन वीडियो को वॉच करने के बाद अगर आपने अभी तक इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स अपनी नोटबुक में नहीं किए हैं तो वो भी आप ही अपनी नोटबुक के अंदर कर लेवे। तो देखिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप उस चैप्टर का यानी कि टाइटल वगैरह ये लिख देना, जैसे कि चैप्टर नंबर फाइव, चैप्टर का नेम है India's gift to the world, और जिसके दो पार्ट है। पहला जो पार्ट है how yoga heals, इसको अपन करने वाले हैं। तो पहला जो क्वेश्चन है इसके यानी कि वर्ड लिमिट है वो थर्टी टू फोर्टी वर्ड्स रहने वाली है छोटे क्वेश्चन की। तो देखिए पहला क्वेश्चन अपन पढ़ते हैं और उसके बाद इसका आंसर समझते हैं। अच्छा क्वेश्चन है, अच्छा चैप्टर है, लैंग्वेज थोड़ी सी हार्ड ज़रूर है। तो देखिए इन व्हाट डिजीज, कि वो कौन सी बीमारियां है या वो कौन कौन सी बीमारियां हैं अकॉर्डिंग टू द ऑथर, लेखक के अनुसार can yoga be a therapy, जिससे योगा के द्वारा थेरेपी की जा सकती है, चिकित्सा की जा सकती है, इलाज की जा सकती है, कि वे कौन कौन सी बीमारियां हैं, उन बीमारियों का नेम लिखिए जिसका इलाज योगा के द्वारा किया जा सकता है। या how is yoga useful, yoga है वो उपयोगी कैसे है, उन दोनों का आंसर एक ही होगा बच्चों। तो देखिए अकॉर्डिंग टू द ऑथर, लेखक के अनुसार yoga can be a therapy, yoga का इलाज किया जा सकता है, योगा के द्वारा इलाज किया जा सकता है फॉर किसका, कैंसर का, इनफर्टिलिटी मतलब निसंतानता या बांझपन का, लंग डिजीज फेफड़े से संबंधित बीमारी का, मल्टीपल स्क्लेरोसिस क्या होता है बच्चों, स्नायु तंत्र की यानी दुर्बलता से संबंधित बीमारी होती है, पार्किंसन डिजीज ये भी एक यानी ऐसी बीमारी है जिसके अंदर हमारी जो बॉडीज एक्टिविटीज़ है उस पर हमारा कंट्रोल नहीं रहता है, तो पार्किंसन डिजीज है। इंसोमनिया मतलब अनिद्रा, नींद ना आना, high blood pressure BP, high blood pressure and joint pain और जोड़ों में दर्द, इन सभी बीमारियों का इलाज किसके द्वारा किया जा सकता है, योगा के द्वारा किया जा सकता है। तो ये क्वेश्चन बच्चों सबसे अच्छा है, सबसे इम्पोर्टेंट भी है, तो आप इसको यानी कि लर्न कर लेना। कौन-कौन सी बीमारी है वो दोबारा देख लेना, कैंसर है, इनफर्टिलिटी है, लंग डिजीज़ है, मल्टीपल स्क्लेरोसिस है, Parkinson disease, insomnia, high blood pressure and joint pain. ठीक है, तो देखिए आप नोटबुक के अंदर करें या एग्जाम वाली कॉपी के अंदर करें, तो देखिए जिस तरह से स्टूडेंट्स ने किया है इस तरह आप यानी कि करें। तो देखिए अगला क्वेश्चन है नेम सम डिजीज, कुछ बीमारियों के नेम लिखिए which are caused by stress, जो किसके कारण होती है, तनाव के कारण होती है। स्ट्रेस मीन्स तनाव के कारण, मतलब स्ट्रेस से रिलेटेड कौन सी बीमारी है, या हाउ मेनी डिजीज की कितनी बीमारियां हैं जो काज्ड बाय स्ट्रेस, किसके कारण होती है, तनाव के कारण होती है। तो देखिए बच्चों मेडिकल जो रिसर्च है, मेडिकल जो अनुसंधान है, वो एस्टिमेट्स डेट अनुमान लगाता है, आकलन लगाता है कि अबाउट 90% ऑफ डिजीज़, कि 90% जो बीमारियां हैं वो आर किससे रिलेटेड है, स्ट्रेस से रिलेटेड है। सम डिजीज़, कुछ बीमारियां हैं जो कि स्ट्रेस से रिलेटेड है, वो कौन सी है, पहली जो बीमारी है वो है कार्डियोवास्कुलर डिजीज। कार्डियोवास्कुलर मतलब हृदय और रक्त संचार से संबंधित बीमारी, किससे, हृदय और रक्त संचार से यानी कि बीमारी संबंधित जो बीमारी है वो कार्डियोवास्कुलर डिजीज है। और ये किसके कारण होती है, यानी स्ट्रेस के कारण होती है। अगला है डिप्रेशन, डिप्रेशन में आ जाना, अवसाद में आ जाना, एंजाइटी मतलब चिंता, and some types of diabetes mellitus etcetera. Diabetes mellitus मतलब मधुमेह संबंधित बीमारी। तो कहने का मतलब क्या है आपको बच्चों इतना याद रखना है, स्ट्रेस रिलेटेड बीमारी कौन कौन सी है, पहले ध्यान रखना है कार्डियोवास्कुलर डिजीज, दूसरा है डिप्रेशन, तीसरा है एंजाइटी, और नेक्स्ट कौन सा है डायबिटीज़ मिलिटस। तो ये चार बीमारी आपको ध्यान रखना है, और ऊपर उन बीमारियों का नाम है जिसका इलाज योगा के द्वारा किया जा सकता है। अगला क्वेश्चन है बच्चों, अच्छा क्वेश्चन है, सारे क्वेश्चन इसके इंपॉर्टेंट है, इसका यानी कि ये कोई भी नहीं बता सकता कि ये अनइम्पोर्टेंट है, सारे के सारे यानी कि इंपॉर्टेंट पर्सन है, सारे क्वेश्चन आपको यानी कि लर्न करने होंगे। अगला देखिए, write the main hazards. Hazards मतलब खतरा या प्रॉब्लम्स, यानी कि मुख्य खतरे लिखिए किसके, स्ट्रेस के, कि तनाव के मुख्य खतरे क्या है। ये तो क्या है, कौन कौन सी बीमारी होती है स्ट्रेस से। अब स्ट्रेस लेने से खतरे क्या है, वाई, या क्वेश्चन आ जाए कि वाई स्ट्रेस हार्मफुल, तनाव नुकसानदायी क्यों है टू our body, हमारी बॉडी के लिए। तो आप इसका आंसर कैसे करोगे बच्चों कि स्ट्रेस है वो इज हार्मफुल, नुकसानदायी है टू our body, किसके लिए, हमारी बॉडी के लिए, बिकॉज क्योंकि इट काजेज, इसके कारण क्या होता है, इमीडिएट यानी तुरंत क्या होता है, सर्ज इन हार्ट रेट, हमारी जो हार्ट रेट है वो सर्ज हो जाती है, तेज हो जाती है, किसके कारण, यानी कि तनाव के कारण, यानी तनाव के कारण यानी मुख्य यानी कि खतरा क्या है, पहला क्या है, सर्ज इन हार्ट रेट, यह हार्ट रेट को यानी तेज़ कर देता है। कार्डिक आउटपुट, हमारी जो हृदय ऊर्जा है उसको भी यानी कि तेज़ कर देता है, बीपी को तेज़ कर देता है, ब्लड प्रेशर, सेलो ब्रीथिंग, और श्वास है वो धीमी आने लगती है, स्वेटिंग का मतलब पसीना निकलने लगना, मेटाबॉलिज्म मतलब अपचन, अपचन की शिकायत रहती है, चीज़ पचती नहीं है, एंड टेंसिंग ऑफ मसल्स, मांसपेशियों में तनाव आना, खिंचाव आना, ये किसके नुकसान है, यानी कि स्ट्रेस के नुकसान है। तो बच्चों ध्यान रखना, इन सारी चीज़ों का ध्यान रखना कि surge in heart rate, heart rate में यानी कि बढ़ना, कार्डिक आउटपुट का यानी कि बढ़ना, बीपी बढ़ना, सेलो ब्रीथिंग, और सेलो ब्रीथिंग मतलब धीमी श्वास, स्वेटिंग पसीना निकलना, मेटाबॉलिज्म अपचन और मांसपेशियों में खिंचाव। ये बच्चों अच्छी तरह से आप कहीं ऐसा ना हो कि दूसरा जो आंसर है वो इस तीसरे के आंसर में लिख दो, ऐसा मत कर देना, क्वेश्चन को समझना है। अगला क्वेश्चन भी वे बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट, एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है इसके अंदर जो इम्पोर्टेंट नहीं है बच्चों, तो आप ध्यान से इस चैप्टर को यानी कि लर्न कीजिए। अगला है what is the impact of the high level of cortisol on our health, कि what is the impact, क्या प्रभाव पड़ता है high level of cortisol. Cortisol क्या है बच्चों, एक हार्मोन का नाम है कि कोर्टिसोल हार्मोन जब हाई हो जाता है, उसका स्तर हाई हो जाता है, ज़्यादा हो जाता है, तो हमारे स्वास्थ्य पे उसका क्या प्रभाव पड़ता है। तो देखिए बच्चों, यानी कि कोर्टिसोल हार्मोन अगर नॉर्मल लेवल पे रहता है तो वो तो हमारे स्वास्थ्य के लिए अच्छा है, लेकिन हाई लेवल पे यानी कि हो जाए कोर्टिसोल यानी कि ज़्यादा हो जाए हमारे अंदर तो वो नुकसानदायी है। अब देखिए कैसे, तो the high level of cortisol है, यानी कि कोर्टिसोल जो हार्मोन है उसका हाई जो लेवल है वो कैन सप्रेस, दबा सकता है द इम्यून सिस्टम, कि हमारा जो इम्यून सिस्टम है, रोग प्रतिरोधक क्षमता वाला जो सिस्टम है, रोगों से लड़ने वाला जो सिस्टम है, उसको दबा देगा। कब? जब कार्टिसोल आपका बढ़ जाएगा। तो कहने का मतलब क्या है कि आपका एंटीबायोटिक सिस्टम है जो आपके अंदर, वो क्या हो जाएगा, वो दब जाएगा। काज स्लीप डिस्टर्बेंस, और इसके कारण क्या हो जाएगी, स्लीप डिस्टर्बेंस आएगी, मतलब अनिद्रा, नींद नहीं आएगी आपको। And loss of appetite, appetite means भूख, लॉस माने खो जाना, भूख नहीं लगेगी। इंक्रीज हार्ट रेट, आपकी हार्ट रेट बढ़ेगी, बीपी बढ़ेगी, और साथ ही बच्चों क्या बढ़ जाएगा आपका, cholesterol and triglyceride level, cholesterol का स्तर और ट्राइग्लिसराइड का स्तर है वो भी बढ़ जाएगा। और ये कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड क्या है, which are the risk factors, ये रिस्क फैक्टर है, जोखिम भरे फैक्टर है फॉर किसके लिए, यानी कि बोथ हार्ट अटैक यानी कि एंड स्ट्रोक। यानी कहने का मतलब क्या है, जब हमारे अंदर कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड का लेवल बढ़ जाता है तो इससे हार्ट अटैक का खतरा हो जाता है और साथ ही स्ट्रोक्स यानी मस्तिष्क में रक्त संचार संबंधित यानी समस्या भी आने लगती है। तो मतलब हाई लेवल ऑफ कोर्टिसोल का यानी कि क्या यानी प्रभाव पड़ता है हमारी बॉडी पे, एक तो क्या हमारा इम्यून सिस्टम को दबा देता है, नंबर दो क्या होगा, स्लीप डिस्टर्बेंस, नींद नहीं आएगी, तीसरी लॉस ऑफ अपेटाइट यानी कि भूख खो जाना, भूख नहीं लगेगी, हार्ट रेट बीपी बढ़ जाना और साथ ही कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड का लेवल भी बढ़ जाना। अगर कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड अपने अंदर बढ़ गया तो ये समझिए कि खतरा किसका होगा, हार्ट रेट का और स्ट्रोक्स का होगा। ठीक है बच्चों, उम्मीद करता हूँ आपको समझ आ गया होगा।
ये क्वेश्चन भी बच्चों अगला बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला व्हाट इज़ इम्पोर्टेंट, कि क्या महत्वपूर्ण है, या व्हाट इज़ नेसेसरी, क्या आवश्यक है for the promotion of long term health, कि लॉन्ग टर्म लंबे समय तक यानी कि हम यानी कि स्वस्थ रहे उसके लिए क्या ज़रूरी है। तो सबसे ज़रूरी यही है कि हमारा इम्यून सिस्टम है वो क्या हो, in right order, right order में हो। मतलब हमारे अंदर का जब एंटीबायोटिक सिस्टम अगर राइट ऑर्डर में होगा तो सब कुछ ओके होगा। तो इम्यून सिस्टम यानी कि सही होना चाहिए, इतना लिख दीजिए। या आप किस तरह से लिख सकते हो, द सर्कुलेशन ऑफ ब्लड, यानी कि लॉन्ग टर्म हेल्थ क्यों इंपॉर्टेंट है। तो देखिए द सर्कुलेशन ऑफ ब्लड है to all the system of body. तो कहने का मतलब क्या है, लॉन्ग टर्म हेल्थ के लिए क्या ज़रूरी है, तो यानी ब्लड सर्कुलेशन होना to all the system of body, कि हमारे बॉडी के अंदर जितने भी सिस्टम हैं उसमें ब्लड का संचार होना। जैसे द डाइजेस्टिव के अंदर जाना, मतलब पाचन क्रिया की तरफ यानी कि क्या है, यानी ब्लड सर्कुलेशन यानी कि रहना, या रिप्रोडक्टिव ग्लैंडर है, जनन ग्रंथि है, उसकी तरफ ब्लड सर्कुलेशन हो रहा। और साथ ही क्या है, इम्यून सिस्टम है, यानी हमारा अंदर जो रोग प्रतिरोधक क्षमता वाला सिस्टम है वो भी आवश्यक है। किसके लिए, promotion of long term health, यानी लंबे समय के यानी कि हेल्थ के लिए, लंबे समय तक हम स्वस्थ रहे। ठीक है बच्चों, अब अगला क्वेश्चन है कि विच सिस्टम, कौन सा हमारे अंदर सिस्टम है जो काउंटर बैलेंस करता है, संतुलित करता है द इफेक्ट ऑफ फाइट और flight response in the body, कि हमारी बॉडी के अंदर जो फाइट और फ्लाइट है, लड़ो या भागो की यानी जो प्रतिक्रिया है, इसको शांत करने का कौन सा सिस्टम है जो काम करता है, संतुलित करने का कौन सा काम करता है। देखो बच्चों, एक तो होता है सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम और एक क्या होता है parasympathetic nervous system. Sympathetic nervous system होता है वो क्या करता है हमारे अंदर फाइट, इसको फाइट और फ्लाइट भी बोल देते हैं। ये तो हमारे हार्ट बॉडी के अंदर क्या प्रभाव डालता है कि इससे बीपी बढ़ जाती है, पसीना निकलने लगता है। तो ये सारी चीज़ यानी कि अपन चैप्टर में पढ़ चुके हैं। और इसको यानी जब यानी कि शांत करने का काम कौन करता है, पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम। मतलब फाइट और फ्लाइट रिस्पॉन्स को यानी कि काउंटर बैलेंस करने का ना, नाम कौन कर, काम करता है, उसका नाम है द पैरासिम्पैथेटिक सिस्टम है। वो पर क्या करता है, काउंटर बैलेंस करता है किसको, इफेक्ट ऑफ फाइट और फ्लाइट रिस्पॉन्स, कि हमारे अंदर फाइट और फ्लाइट जो प्रतिक्रिया होती है उसको यानी कि प्रभाव को यानी कि कम करने का काम पैरासिम्पैथेटिक करता है। तो ये क्वेश्चन भी बच्चों यानी कि अच्छा है। अब अगला देखिए कि how can parasympathetic nervous system be activated, कि हमारे अंदर जो पैरा, हम यानी कि पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम कैसे एक्टिवेट कर सकते हैं हमारे अंदर। एक बच्चों बताया था मैंने कि सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम होता है ये सब कुछ तेज करता है, जैसे हार्ट रेट को यानी बढ़ाता है, मांसपेशियों में खिंचाव आना, स्वेटिंग पसीना निकलना, मेटाबॉलिज्म अपचन की शिकायत रहना, ये तो सिंपैथेटिक के कारण होता है। तो मतलब ये एनी टाइम अगर रहा तो यानी कि हमारे यानी कि हार्ट अटैक आ सकता है और यानी कि स्ट्रोक्स की भी दिक्कत आ सकती है। तो इसको शांत करने का काम किसका है? Parasympathetic nervous system. कहने का मतलब जब आपके अंदर सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम ज़्यादा समय तक एक्टिवेट रहे तो ज़रूरी यह है कि आप पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम को एक्टिवेट कीजिए। तो पैरासिम्पैथेटिक सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम को कैसे एक्टिवेट करोगे? तो पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम है वो कैन बी एक्टिवेटेड, उसे एक्टिवेटेड किया जा सकता है व्हेन द थ्रेट या स्ट्रेसर, जब खतरा या तनाव देने वाले जो कारक है हेज पास्ट, गुजर जाए या एंडेड, समाप्त हो जाए, एक तो तब होता है। मतलब पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम कब यानी एक्टिवेट होगा? जब तनाव देने वाला यानी कोई खतरा है या स्ट्रेसर है। अब वो कौन सा खतरा है, स्ट्रेसर है, ये बच्चों मैं आपको चैप्टर के अंदर बहुत अच्छी तरह से समझा चुका हूँ, तो आप उसका हिंदी ट्रांसलेशन ज़रूर देख लीजिए, तो आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। जब वो गुजर जाए तब क्या है, पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम एक तो अपने आप हो जाएगा, और दूसरा क्या है, कैसे आप यानी कि पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेट कर सकते हो, बाय डीपनिंग द ब्रेथ, यानी कि गहरी गहरी श्वास लीजिए, and relaxing the skeletal muscle, अपनी जो मांस हड्डियों से जुड़ी जो मांसपेशियां उसको ढीला छोड़ दीजिए। मतलब डीपनिंग द ब्रेथ, गहरी श्वास लीजिए पैरासिम्पैथेटिक यानी नर्वस सिस्टम यानी कि एक्टिवेट करने के लिए, और दूसरा क्या है, रिलैक्सिंग द स्केलेटल मसल्स, अपनी यानी कि जो हड्डियों से जुड़ी जो मांसपेशियां उसको ढीला छोड़ दीजिए। तो मतलब इसमें दो तरह से होता है। तो इसके लिए ज़रूरी बच्चों ये चैप्टर समझने के लिए ज़रूरी है कि आपको हिंदी ट्रांसलेशन पढ़ा होना चाहिए, तो सब स्टूडेंट्स यानी ज़रूर पढ़े। अब अगला देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की what are the effects of parasympathetic nervous system, कि क्या प्रभाव पड़ता है पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम का हमारी बॉडी के ऊपर। तो ये क्या करता है, देखो बच्चों, सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम तो एकदम से तेज कर देता है सबको, हाई कर देता है, और पैरासिम्पैथेटिक क्या करता है, उसको शांत करने का काम करता है। तो देखिए it lowers BP, blood pressure को कम करता है, ठीक है बच्चों, हार्ट रेट को कम करता है, रेस्पिरेशन और श्वास की गति भी थोड़ी यानी ठीक कर देता है, कम कर देता है। इट अलाउज, और ये क्या करता है, ये अनुमति देता है डाइजेशन को, हमारी जो पाचन क्रिया है उसको अनुमति देता है। एलिमिनेशन मानी मल निष्कासन को, यानी वर्क टू गो ऑन, कि वो काम करे। कहने का मतलब क्या है, सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम तो शट डाउन कर देता है डाइजेस्टिव सिस्टम को और एलिमिनेशन सिस्टम को, लेकिन क्या करता है ये जो पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम है ये हमारे डाइजेशन और एलिमिनेशन को यानी कि अनुमति दे देता है काम करने को। और it divert the blood towards digestive, और ये किसकी ओर यानी कि ब्लड जो है वो किसकी ओर डाइवर्ट कर देता है, डाइजेस्टिव की तरफ यानी कि डाइवर्ट कर देता है, पाचन क्रिया की तरफ यानी कर देता है। रिप्रोडक्टिव ग्लैंडर है हमारी जो जनन ग्रंथि है उसकी तरफ यानी उसको डाइवर्ट कर देता है, या इम्यून सिस्टम की तरफ कर देता है। तो ये बच्चों आपको मैं अच्छी तरह से समझा चुका हूँ, तो आप चैप्टर को ज़रूर यानी कि वॉच करें। अब अगला देखिए, ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा भी गया है ये कि what are the musculoskeletal disease disease what are the musculoskeletal disease, musculoskeletal बीमारी कौन सी है, नेम देम, उनका नाम लिखिए। मतलब अस्थि पंजर यानी कि संबंधित यानी बीमारियां कौन सी है, हड्डी से संबंधित बीमारी यानी कि कौन सी है, उसका यानी कि नाम लिखिए। तो मस्कुलोस्केलेटल यानी डिजीज है वो कौन सी है, नाम लिखिए। क्वेश्चन आया हुआ है बच्चों एग्जाम में। तो डिजीज, तो सबसे पहले तो अपन ये समझेंगे कि मस्कुलोस्केलेटल यानी कि डिजीज कौन सी होती है, कि वो बीमारी विच वीकन द बोन, जो हड्डियों को कमज़ोर कर दे, या वीकन द बोन स्ट्रक्चर यानी जो हड्डियों का जो ढांचा है उसको वीकन मतलब कमज़ोर कर देते हैं, एंड मसल्स को कमज़ोर कर देता है, मांसपेशियों को कमज़ोर कर देता है। सच एज जैसे कि आर्थराइटिस, जॉइंट पेन, जोड़ों जोड़ों का यानी कि दर्द है, या एंड ऑस्टियोपोरोसिस है, आर कार्ड, इसको यानी कि क्या कहा जाता है, मतलब क्या है, हड्डियों को यानी कि एकदम कमज़ोर बना देता है। ये क्या है, ये मस्कुलोस्केलेटल डिजीज कहा जाता है। तो मस्कुलोस्केलेटल डिजीज कौन कौन सी है, तो दो नाम दिया गया बच्चों, एक तो आर्थराइट है और दूसरा कौन सा है, ऑस्टियोपोरोसिस है। तो ये दो बीमारियां हैं, आर्थराइटिस और ऑस्टियोपोरोसिस, ये दो नाम याद कर लेना। ये क्या है, यही मस्कुलोस्केलेटल डिजीज है। These make the body weak, और ये क्या कर देता है, ये बॉडी को कमज़ोर बना देता है, इन्फर्म बना देता है, और साथ ही अनस्टेबल मतलब अस्थिर बना देता है। तो इस तरह से ये दो नाम आप ध्यान रख लेना, और ज़्यादा आपको याद ना हो तो एक तो क्या, एक तो आर्थराइटिस बोल देना और एक ऑस्टियोपोरोसिस बोल देना। ठीक है बच्चों, अगला क्वेश्चन है, ये भी अच्छा है, describe the main components of yoga practice, कि योगा प्रैक्टिस के मुख्य कंपोनेंट बताइए, घटक बताइए कि योगा प्रैक्टिस के मुख्य कंपोनेंट कौन से हैं। तो the main components of yoga practices are, कि योगा प्रैक्टिस के जो मुख्य घटक है वो क्या है, आसन। आसन जैसे अपन डिफरेंट पोस्चर करते हैं, अलग अलग मुद्राएं, प्राणायाम है जैसे ब्रीथिंग टेक्निक, श्वास लेने की टेक्निक है, एंड ध्यान जिसको मेडिटेशन एक्सरसाइज भी बोलते हैं। तो ये सारी क्या है, ये योगा के यानी कि क्या है, मेन कंपोनेंट्स है। जैसे कौन कौन से हो गया, पहला यानी कि आसन हो गया, प्राणायाम हो गया, और क्या हो गया, ध्यान हो गया। ठीक है, और उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि what does the practice of yoga encourage, कि प्रैक्टिस ऑफ योगा है वो क्या एनकरेज करता है, किसकी ओर यानी कि एनकरेज करता है हमें। तो प्रैक्टिस ऑफ योगा है वो इनकरेजेज, एक्सटेंसिव मानी बहुत ज़्यादा, होलिस्टिक मानी संपूर्ण, अप्रोच यानी कि प्रैक्टिस ऑफ योगा है वो क्या करता है, किसकी ओर एनकरेज करता है कि घना यानी कि संपूर्ण दृष्टिकोण रखता है ये योगा, योगा यानी कि प्रैक्टिस है वो। दैट कॉन्सेंट्रेट्स ऑन पीस, और ये क्या करता है, ये हमें पीस के ऊपर कॉन्सेंट्रेट करवाता है, शांति पे, ब्लिस के मतलब सुख के ऊपर, गुड हेल्थ और अच्छे स्वास्थ्य पे, हारमोनी सामंजस्यता एंड ऑल राउंड फिटनेस, और ऑल राउंड फिटनेस पे ये क्या करता है हमारा कॉन्सेंट्रेट यानी कि करवाता है। अब अगला क्वेश्चन है बच्चों कि व्हाट डू यू अंडरस्टैंड, आप क्या समझते हो, when the author advises to, जब लेखक है वो हमें सलाह देता है टू कंसिडर योगा, कि आप योगा को समझिए एज ए कॉम्प्लीमेंट्री थेरेपी, कि आप योगा को क्या है कि कॉम्प्लीमेंट्री थेरेपी समझिए, पूरक थेरेपी समझिए। जैसे कि अपन ने पहले क्वेश्चन में समझा कि योगा बहुत सारी बीमारी का इलाज कर सकता है, कैंसर का इलाज कर सकता है, इनफर्टिलिटी का, बांझ यानी कि लंग डिजीज़ का, मल्टीपल स्क्लेरोसिस का, इतनी ज़्यादा बीमारियों का इलाज कर सकता है। लेकिन लास्ट में चैप्टर ख़त्म होते टाइम लेखक ने क्या बोला कि योगा क्या है, एज ए कॉम्प्लीमेंट्री थेरेपी है, एक पूरक यानी कि क्या है, थेरेपी है। एक, एक कहने का मतलब क्या है कि केवल ये जो बीमारी है तो योगा पर ही डिपेंड ना हो, तो इसके अलावा यानी कि हमें डॉक्टर को भी यानी दिखाना चाहिए, उसका मतलब यही है। तो कहने का मतलब क्या है कि कई व्यक्ति के जैसे कैंसर हो जाए और वह ये देख ले कि नहीं सर ने हमें बता दिया कि कैंसर का इलाज है वो योगा से हो जाएगा, तो ऐसा नहीं करना है। ये कॉम्प्लीमेंट्री पूरक है, मतलब क्या है, ये अतिरिक्त है। आप डॉक्टर से भी यानी कि दवाई लीजिए और साथ में योगा भी कीजिए, तब ज़्यादा बेटर रहेगा। कहीं ऐसा नहीं कि ये सारी बीमारी है आप डॉक्टर की बजाय आप योगा पे ही लगे रहो तो आप यानी कि जान खो सकते हो, अपना जीवन है वो जा सकता है। तो the author wants to say that, लेखक कहना चाहता है कि योगा हेल्प्स, योगा मदद करता है एंड सपोर्ट करता है द हीलिंग मैकेनिज्म, यानी स्वस्थ होने में या स्वस्थ करने की प्रक्रिया में यानी कि योगा हमारी मदद करता है। ये सच है ऑफ द बॉडी, यानी बॉडी को कि कोई बीमारी है तो योगा करोगे तो ये हमारी हेल्प करेगा, सपोर्ट करेगा हीलिंग मैकेनिज्म में, मतलब स्वस्थ करने की प्रक्रिया में। लेकिन it is not a complete therapy, लेकिन योगा एकदम से थेरेपी नहीं है, इलाज नहीं है, चिकित्सा नहीं है इन इटसेल्फ अपने आप में। तो इस प्रकार से वी अंडरस्टैंड, हम समझते हैं, so by the author's advice, यानी कि हमें क्या करते हैं, यानी इस अथर्स की यानी कि एडवाइस को यानी कि समझना चाहिए। तो समझ आ गया होगा बच्चों, कहने का मतलब क्या है, आपको एकदम योगा पे डिपेंड नहीं रहे, क्योंकि योगा अपने आप में कंप्लीट थेरेपी नहीं है, इसको आपको अतिरिक्त लेना होगा। अब अगला क्वेश्चन भी अच्छा है, what is the reaction of our body, हमारी बॉडी का क्या रिएक्शन होता है इन द फाइट और फ्लाइट सिस्टम पे, यानी कि फाइट और फ्लाइट यानी कि सिस्टम पे यानी क्या प्रभाव होता है। तो देखिए फाइट और फ्लाइट सिस्टम क्या होता है, फाइट और फ्लाइट का यानी जब एक्टिवेट होता है तो हमारी बॉडी का क्या प्रतिक्रिया होती है। तो देखिए इन द फाइट और फ्लाइट सिस्टम, the reaction of our body is positive, कि यानी कि फाइट और फ्लाइट जो रिस्पॉन्स होता है इसमें रिएक्शन ऑफ our body है वो पॉजिटिव होता है इन शॉर्ट टर्म। यानी कि जब फाइट और फ्लाइट, जिसको यानी मैं अच्छी तरह से क्लियर कर चुका हूँ चैप्टर पढ़ाते समय कि ये शॉर्ट टाइम के लिए तो गुड है, पॉजिटिव है, but negative in long term, कि अगर फाइट और फ्लाइट यानी लॉन्ग टाइम के लिए रहे तो ये नेगेटिव हो सकता है, क्योंकि फॉर्मर, क्यों पहले वाला मतलब क्या है, शॉर्ट टाइम के लिए, फॉर्मर किसके लिए है, शॉर्ट टाइम यानी कि फाइट और फ्लाइट, यानी कि कम समय के लिए अगर फाइट और फ्लाइट यानी एक्टिवेट रहता है तो ये प्रिपेयर्स, ये तैयार करता है फॉर थ्रेट, यानी जो खतरा है हमारे लिए उनके लिए तैयार करता है। और लेटर बाद वाला मतलब लॉन्ग टाइम के लिए अगर आप यानी कि फाइट और फ्लाइट आपके अंदर एक्टिवेट रहता है तो places excess wear and tear, ये बहुत ज़्यादा वियर एंड टीयर कर देता है, मतलब तोड़ फोड़ कर देता है। कहने का मतलब फाइट और फ्लाइट का हमारी बॉडी पे क्या प्रभाव पड़ता है, शॉर्ट टाइम के लिए पॉजिटिव है, लॉन्ग टाइम के लिए नेगेटिव है, क्योंकि शॉर्ट टाइम में ये क्या करता है, हमें तैयार करता है किसके लिए, जो सामने खतरा है उसका सामना करने के लिए। और जो लॉन्ग टाइम के लिए अगर आप फाइट और फ्लाइट अपने अंदर एक्टिवेट रखोगे तो ये आपकी बॉडी के अंदर वियर एंड टीयर कर देगा। ठीक है स्टूडेंट्स, अब अगला यानी कि अब दो क्वेश्चन हो रह गए, बड़े प्रश्न है। चौदहवां क्वेश्चन है बड़ा प्रश्न, mention the benefits of yoga, yoga के लाभ लिखिए as discussed in the lesson, जो लेसन के अंदर डिस्कस किए गए हैं। या how is yoga beneficial to health, yoga है वो हेल्थ के लिए कैसे लाभदायक है। या what are the benefits of yoga, yoga के क्या लाभ है। बच्चों ये सात नंबर का क्वेश्चन दो साल पहले यानी लास्ट ईयर, इस साल नहीं इससे पहले आ चुका है, हो सकता है दोबारा आ जाए। योगा के बेनिफिट, योगा के बेनिफिट अगर क्वेश्चन ना आए तो हो सकता है इंपॉर्टेंस ऑफ योगा पर आर्टिकल या स्पीच पूछा जा सकता है। तो ये क्वेश्चन आपको अच्छे से याद होना चाहिए। अगर आपने चैप्टर अच्छे से पढ़ लिया है तो आपको योगा का ये जो क्वेश्चन है, आंसर है, इसमें मेरे हिसाब से किसी तरह की दिक्कत नहीं होगी। तो इस चैप्टर को आप अच्छे से ज़रूर पढ़ लें। तो मैं थोड़ा इसको जल्दी बता देता हूँ, क्योंकि आप चैप्टर पढ़ोगे तो आप योगा से रिलेटेड बहुत सारी बातें यानी कि लिख दोगे। फिर भी यानी कि ये जो चीज़ें हैं वो देखिए, तो there are numerous benefits of yoga, बहुत सारी योगा के बेनिफिट है। योगा है वो क्या करता है, डिक्रीज करता है लेवल ऑफ स्ट्रेस हार्मोन, यानी जो तनाव वाला जो हार्मोन है कॉर्टिसोल को, उसको यानी कि कम कर देता है, जिसका नाम क्या है, कोर्टिसोल है। कोर्टिसोल का अपन यानी पढ़ चुके हैं, नॉर्मल लेवल पे अच्छा है और हाई लेवल पे ये क्या करता है, यानी बीपी को बढ़ा देता है, हार्ट रेट को बढ़ा देता है, और साथ ही क्या करता है, इससे कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड का लेवल बढ़ जाता है, जिसके कारण क्या है, ये रिस्क फैक्टर हो जाता है किसके लिए, यानी कि हार्ट अटैक के लिए या स्ट्रोक्स के लिए। और ये ब्लड एंड हेल्प, और कहने का मतलब ये कोर्टिसोल यानी कि हार्मोन को यानी है इसको डिक्रीज करता है, और साथ ही इन द ब्लड यानी ब्लड में एंड हेल्प रिमूव स्ट्रेस, और तनाव दूर करने में मदद करता है। और ये इट रिड्यूसेज, और ये किसको कम करता है, ये जो योगा है, responsiveness of mind to stressors, यानी कि हमारे माइंड में जो तनाव देने वाले जो कारक है, जो उत्तरदायी कारक है उसको यानी कि रिड्यूस करता है, लेसन। और ये क्या किसको कम करता है, इंटेंसिटी ऑफ फाइट और फ्लाइट, कि हमारे अंदर यानी जो फाइट और फ्लाइट की जो गति है, मोशन है, उसके इंटेंसिटी को भी कम करता है। मतलब ये सब योगा के द्वारा है। और साथ में यानी कि बॉडी को ट्विस्ट करना, मोड़ना, इन्वर्ट उल्टना और कंप्रेस दबाना, जिससे योग, योगा पोस्चर के अंदर ये क्या करता है, यानी हम योगा करते हैं, आसन करते हैं, ये तरह तरह की बॉडी को ट्विस्ट करना, इन्वर्ट करना, कंप्रेस करना, दबाना, ये सारे के सारे क्या करता है, ब्लड सर्कुलेशन को यानी कि इंक्रीज करता है हमारी, और बॉडी फ्लूइड को भी यानी कि इंक्रीज करता है। और साथ में ये क्या करता है, ये इम्प्रूव करता है बॉडीज एबिलिटी, बॉडी की जो एबिलिटी है उसको हील इटसेल्फ, यानी कि स्वयं यानी हील करने में, स्वस्थ करने में यानी कि ये मदद करता है। योगा साथ में यानी कि क्या हेल्प करता है, maintain normal functioning of immune system, यानी जो हमारा जो इम्यून सिस्टम है उसका नॉर्मल फंक्शनिंग करने में मदद करता है। इन्फ्लेमेशन रिस्पॉन्स, और जहाँ यानी कि चोट वगैरह लगी है, रोगग्रस्त स्थान पे यानी कि सूजन यानी प्रतिक्रिया लेके आता है। और योगा जो पोजेज है वो improve muscle strength, muscle strength में भी सुधार लाता है, प्रिवेंट द डिजीज, बीमारियों से हमें रोकता है, बचाता है, जैसे लाइक आर्थराइटिस, वो मस्कुलोस्केलेटल डिजीज थी ना, दो अस्थि पेजर, यानी कि वो कौन सी आर्थराइटिस और ऑस्टियोपोरोसिस, हड्डी संबंधी जो बीमारी है उससे भी हमें रोकता है। तो योगा पोस्चर, पोस्चर है या पोज है वो इम्प्रूव करता है हमारी लंग कैपेसिटी को टू फंक्शन के लिए, फंक्शन करने के लिए। तो इस वे में हम कह सकते हैं कि योगा बहुत ज़्यादा उपयोगी है। तो बच्चों आप दूसरे और भी यानी लाइन लिख सकते हो, आप चैप्टर पढ़ा है तो आपको जो जो योगा से संबंधित लाइन है वो आप यानी लिख सकते हो। Importance of games and sports की भी कुछ लाइन आप यानी इससे लिख सकते हो, तो कुछ कुछ लाइन आप लिख सकते हो। अब ना लास्ट क्वेश्चन है, ये भी अच्छा है, देखिए what is sympathetic nervous system, की नर, सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम क्या है, संवेदी तंत्रिका तंत्र क्या है, एक क्वेश्चन ये आ जाए। या हाउ डज इट फंक्शन, और ये कैसे काम करता है, सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम क्या है और ये कैसे काम करता है, या आ जाए से हाउ, कैसे फाइट और फ्लाइट सिस्टम है वो अफेक्ट आवर बॉडी, हमारी बॉडी को अफेक्ट करता है। वेरी इंपॉर्टेंट पर्सन है बच्चों ये। सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम का करवा रहा हूँ, और जो पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम है इसके मैं दो तीन आपको छोटे छोटे क्वेश्चन करवा चुका हूँ, उसको जोड़ के आप क्या कर सकते हो, पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम का अगर बड़ा आ जाए तो आप कर सकते हो। तो ये सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम क्या है, कैसे ये फंक्शन करता है, और ये भी बताइए कि फाइट और फ्लाइट यानी कि कैसे हमारी बॉडी को प्रभाव डालता है। वैसे बच्चों ये सारे जो क्वेश्चन है, दो तीन क्वेश्चन है, इसके छोटे क्वेश्चन अपन कर चुके हैं, फिर भी अपन एक साथ कर लेते हैं। तो देखिए इट इज़ ए सिचुएशन, ये एक ऐसी स्थिति है इन विच जिसमें आवर नर्वस सिस्टम, हमारा जो संवेदी तंत्रिका तंत्र है वो इमीडिएटली तुरंत रिएक्ट करता है टू समथिंग, कुछ ना कुछ, and we have to either face, और हमें या तो उसका फेस करना होता है सिचुएशन का, या अवॉइड इट, यहाँ क्या है अवॉइड, या उससे बचना होता है। दीज रिस्पॉन्सेज आर कॉल्ड, और उसी प्रतिक्रिया को क्या कहा जाता है, फाइट और फ्लाइट प्रतिक्रिया कहा जाता है, लड़ो या भागो प्रतिक्रिया कहा जाता है। कहने का मतलब सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम, जिसका दूसरा नाम क्या है, फाइट और फ्लाइट, सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम का फाइट और फ्लाइट, और इसको काउंटर बैलेंस करने का काम किसका है, पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम का। तो सबसे पहले सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम क्या है, तो इट इज ए सिचुएशन, ये एक ऐसी स्थिति है जब in which our nervous system, जिसमें हमारी जो नर्वस सिस्टम है, संवेदी तंत्रिका तंत्र है, वो तुरंत कुछ ना कुछ रिएक्ट करती है। हमें या तो क्या करना होता है, कोई सा प्रॉब्लम है उसका सामना करना होता है, या उस प्रॉब्लम से हमें बचना होता है। और जो भी हम यानी प्रतिक्रिया दे फाइट की या फ्लाइट की, उसी यानी उसी प्रतिक्रिया को क्या कहा जाता है, फाइट और फ्लाइट कहा जाता है। उसका एग्जाम्पल एकदम बहुत यानी कि देसी यानी कि एग्जाम्पल है, मैं आपको हिंदी ट्रांसलेशन करते समय इस पैराग्राफ का बता चुका हूं, तो आपको बेटर तरीके से समझ आएगा। तो आप हिंदी ट्रांसलेशंस वाली वीडियो ज़रूर वॉच करें, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर डाल रहा हूं। तीन वीडियोज़ है इस चैप्टर की, तो तीनों वीडियोज़ को आप देखें। अब आगे देखिए, दीज रिस्पॉन्सेज, ये जो प्रतिक्रिया है फाइट और फ्लाइट की, ये क्या करता है, टेम्परेली इंक्रीज, अस्थायी रूप से बढ़ा देती है, हार्ट रेट को बढ़ा देती है, कार्डिक आउटपुट, हृदय जो ऊर्जा है उसको बढ़ा देती है, बीपी ब्लड प्रेशर को बढ़ा देती है, स्वेटिंग पसीना तेज आता है, सेलो ब्रीथिंग श्वास धीमी हो जाती है, श्वास लेने से लेने में दिक्कत आती है, मेटाबॉलिज्म अपचन की यानी शिकायत आती है, टेंसिंग ऑफ मसल्स मांसपेशियों के यानी खिंचाव। ये सारी जो यानी कि जो बातें हैं बच्चों अपन पढ़ चुके हैं, ये तनाव के खतरे हैं, तनाव लेते हैं तो उसके खतरे हैं, तो ये इसमें है। ये तनाव के तनाव कैसे आता है, जब हमारे अंदर फाइट और फ्लाइट सिस्टम यानी एक्टिवेट होता है, ठीक है। तो इंटरनली आंतरिक रूप से क्या होता है बच्चों, द फाइट और फ्लाइट प्रतिक्रिया है वो शट डाउन कर देता है। जब हमारे अंदर सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेट होता है तो ये शट डाउन कर देता है। किसको बंद कर देता है, हमारे जो डाइजेशन और डाइजेशन है उसको बंद कर देता है, पाचन क्रिया को बंद कर देता है, एंड रिड्यूसेज और घटा कम कर देता है ब्लड सर्कुलेशन को, हमारा जो रक्त संचार है उसको भी कर, कम कर देता है। To the internal organs of the body, यानी बॉडी के जो इंटरनल ऑर्गन है उसकी तरफ यानी ब्लड सर्कुलेशन को भी यानी कि कम कर देता है। कहने का मतलब क्या है, ये जो फाइट और फ्लाइट है ये क्या करता है, ये हमारे शट डाउन कर देता है डाइजेशन को और एलिमिनेशन को, पाचन यानी मल निष्कासन क्रिया को भी ये बंद कर देता है, ब्लड सर्कुलेशन को भी रिड्यूस कर देता है ये हमारे इंटरनल ऑर्गन की तरफ। और अपन पढ़ चुके हैं। और पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम इसका एकदम विपरीत करता है। अब अपन पढ़ चुके हैं फाइट और फ्लाइट का, यानी कि हमारी बॉडी पे क्या प्रभाव पड़ता है। तो फॉर ए शॉर्ट पीरियड, कम समय के लिए ये जो रिस्पॉन्स है वो गुड थिंग, अच्छी चीज़ है, क्योंकि because it prepares, short time के लिए तो ये हमें तैयार करता है टू रिस्पॉन्ड, प्रतिक्रिया देने के लिए, टू एनी इन्वायरमेंटल थ्रेट, कि कोई भी पर्यावरणीय खतरा आ जाए उसका प्रत्युत्तर देने के लिए ये अच्छा है। But if you have this responses for a long time, लेकिन हम इस रिस्पॉन्स को लंबे समय तक रखते हैं, एक्सपोजर बना के रखते हैं, कंटिन्यूस एक्सपोजर यानी कि लगातार बना के रखते हैं इस स्ट्रेस को, तो इट बिकम्स हार्मफुल, ये नुकसानदायी हो जाता है टू अस, हमारे लिए, बाय सेवरली अफेक्टिंग, और ये बुरी तरह से प्रभाव डालता है आवर हीलिंग एबिलिटीज़, हमारी स्वस्थ होने की जो एबिलिटीज़ उसको यानी बुरी तरह से यानी प्रभाव डालता है, मतलब हम यानी कि स्वस्थ नहीं हो पाते हैं जल्दी से। तो इस तरह से बच्चों ये जो हमारा जो चैप्टर है how yoga heals, इसके क्वेश्चन आंसर्स अपन कर चुके हैं। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये जो चैप्टर है वो आपको अच्छे से यानी कि समझ आ गया होगा। वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.